कि अब दोस्तों दोस्तों आपसे कभी ना कभी एक सवाल पूचा हो गया होगा या फिर आपकी मन में सवाल आया होगा कि आखिर एमेस एकसल में रो और कॉलम कितने होते हैं तो आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कुछ एमेस एकसल के कुछ बर्जन में रो और कॉलम कितने होते हैं तो दोस्तों चलिए सुरू करते हैं दोस्तों रो और कॉलम एमेस ओपिस के बर्जन पर डिपेंड करते हैं आखिर तो यहां पर 23 की वर्झन के इसाब से रो और कॉलंड दिफाइन होती हैं तो यहां पर हम चलते हैं कुछ हमने लिखे हुए आपर उनके पालिघ्म और रोघ्लम तो यहां पर 23 के वर्झन में MS Office के Excel में 65536 रो थी और 256 कॉलम थी दोस्तों तो वहीं 2007 में 10,48,536 रो थी और 16,384 आपके कॉलम थी सेम दो यार दस में भी दोस्तों यहां पर मैं आपको कुछ बता रहा हूं जैसे कि आपको अपनी कीवर्ड का आपको बन्हoking कीवर्ड के कंट्रोल को दवाना इरों प्लस डाउन आडों को जैसे आप आप में10 यहां पर यहां पर आप सीधे लास्ट वाले कॉलम पर पहुंच जाएंगे झासा की यहां पर यहां पर आपको बता रहा है अब जैसी आपको रोपर जाना तो रोग के लिए आपको जाना सीधे आपको राइट है वाली एरो की को प्रेस करना दबाना यह भी जैसी में इस पर दबाता हूं तो लाश्ट वाले लेकिन यहां पर इन्होंने डिजिट के साब से नहीं बताया इन्होंने अल्फावेट के साब से काउंटिंग बताईए तो यहां पर आप इसको मान के चले रो को यहां पर दस लाग 48560 तो यह कुछ बेसिक जानकारी थी जो मैं आपके साथ शेयर करने वाला था तो आई होप आपको यह वीडियो के काफी एलफुल लगा होगा तो आप इसी तरह की वीडियो के लिए हमारे चल्पर बने रहें ओके फ्रेंट थैंक्स और बाई बाई